Hi, I am Sushmita Banerjee. वैसे तो मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि timetable कैसे बनाना चाहिए और अगर आप वो खुद बनाओगे तो बेटर होगा, लेकिन कुछ लोगों को ना time table खुद से बनाने में प्रॉब्लम होती है, तो don't worry, आज मैं आपको एक time table बताऊंगी जो कि आप फॉलो कर सकते हो। पिछली बार मैंने बी आर अंबेडकर के ऊपर एक वीडियो बनाई थी, आप इंस्पिरेशन के लिए वो वीडियो भी देख सकते हो। तो चलिए टाइम को वेस्ट न करते हुए आज का वीडियो फटाफट शुरू करते हैं। Why time table? Okay, time table बनाना है, लेकिन इसलिए नहीं कि सभी आजकल बनाते हैं, लेकिन आपको क्लियर होना है कि आपको खुद के लिए क्यों time table चाहिए। क्योंकि ज़्यादातर टाइम ना हम ये सोचने में ही गवा देते हैं कि हम पूरा दिन करें तो करें क्या, और आखिर में हम कुछ करते ही नहीं हैं। लेकिन अगर आपके पास एक प्रॉपर प्लान पहले से होगा तो फिर सोचने की ज़्यादा ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो इसलिए time table ज़रूरी है। तो अब चलो time table बनाते हैं। सुबह उठने के बाद आपको दो से तीन घंटे एटलीस्ट पढ़ना है, और कौन सा सब्जेक्ट जो आपको सबसे हार्ड लगता हो। जी हाँ, तो इस दो से तीन घंटे के बीच आप अपने लिए एक, दो या तीन सब्जेक्ट्स चूज कर सकते हो, फ्रॉम हार्डेस्ट टू हार्ड। अब अगर आप एक स्टूडेंट हो तो जाहिर सी बात है आपको स्कूल या कॉलेज जाना है, और फिर वहाँ से घर आने के बाद आप दो शिफ्ट में पढ़ सकते हो, जैसे कि पहले दो से तीन घंटे पढ़ लिया और फिर एक छोटी सी ब्रेक ले ली। वो ब्रेक फिफ्टीन मिनट से आधे घंटे का हो सकता है, और ब्रेक के बाद आप फिर से दो घंटे पढ़ लो। आप सोने से पहले अपने सारा दिन जो कुछ भी पढ़ा वो एक बार अपने माइंड में याद करके रिवाइज कर सकते हो। और हाँ, पूरे दिन में आपको एटलीस्ट एक बार लिखना ज़रूर है। तो रूटीन तो मैंने बता दिया, अब भी कुछ डाउट्स होंगे वो क्लियर करते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगी। अब हर एक दिन कितने सब्जेक्ट्स पढ़े? एटलीस्ट दो सब्जेक्ट्स तो आपको रोज़ ज़रूर पढ़ना है। वो आप अपने हिसाब से सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हो और आप हर एक सब्जेक्ट के लिए एटलीस्ट थर्टी मिनट्स रख सकते हो।
खाना और सोना बहुत इम्पॉर्टेंट है और एक्सरसाइज या खेलना कूदना भी, तो वो सब भी आप ठीक से करना पढ़ाई के साथ साथ। टाइम टोटल मैंने आपको छः से आठ घंटे का बताया, आप ये बढ़ा भी सकते हो अपने कैपेबिलिटी के हिसाब से। और भी अगर कुछ डाउट है तो आप कमेंट में पूछ सकते हो। आई होप आपको आज की वीडियो हेल्पफुल लगी है। पढ़ना ज़रूरी है, सबको पता है, लेकिन कितने अपने समय को बर्बाद करते हैं। आप वो बर्बाद करने वाला मत बनो और चलो समय को अच्छे से यूटिलाइज करके पढ़ते हैं। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday और Saturday को। Good bye and use your time table properly.